राम राम दोस्तों, मैं Arun Kumar direct Vedic remedy channel में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह जब कुंडली में सातवें भाव में होता है तो कैसे संकेत मिलते हैं। Venus in the seventh house of your horoscope. सातवें भाव को अगर समझे तो सातवां भाव होता है आपकी साझेदारियों का, पार्टनरशिप्स का, पर्सनल एंड प्रोफेशनल, यानी कि आपकी व्यावसायिक साझेदारियां और निजी साझेदारी जैसे कि विवाह, वैवाहिक जीवन, इन सबको सातवें भाव से देखा जाता है। सातवां भाव बिजनेस, ट्रेड, करियर को भी दर्शाता है क्योंकि ये दसवें से दसवां होता है। जैसे पहला भाव आपकी निजता को बताता है, सेल्फ होता है, इस ठीक इसके विपरीत सातवां भाव अदर वर्ल्ड को बताता है, बिल्कुल अपोजिट होता है फर्स्ट हाउस से, यानी कि बाहरी दुनिया के बारे में, आउटर वर्ल्ड के बारे में। और इसके अलावा सातवां भाव आपकी नेगोशिएशंस, बार्गेनिंग पावर को भी बताता है। शुक्र आपकी सुंदरता है, आपका आकर्षण है, भोग विलास, आपकी कामुकता, विवाह, वैवाहिक जीवन, इन सब का कारक शुक्र है। कालपुरुष के जन्मांक में, नेचुरल जोडिएक में शुक्र सातवें घर का स्वामी होता है। ओरिजिनल <clears throat> 7th house Lord वो है Venus, क्योंकि कालपुरुष के जन्मांक में शुक्र की मूल त्रिकोण राशि तुला राशि सातवें भाव में पड़ती है, तो शुक्र यहाँ पर बहुत कंफर्टेबल होता है। सातवें भाव में शुक्र होने पर यह उसके लिए एक मजबूत स्थिति होती है। शुक्र एक तीव्रगामी ग्रह है, फास्ट मूविंग, तो शुक्र का सातवें भाव में होना समय से विवाह होना ऐसा संकेत देता है। विवाह में साधारणतः विलंब नहीं होता। अगर शुक्र मंगल या शनि के प्रभाव में है, उनके साथ बैठा है, उनकी दृष्टि में है या उनकी राशियों में है, तब विवाह में विलंब हो सकता है। आपका जीवन साथी सुंदर और आकर्षक हो सकता है, फेथफुल भी हो सकता है अगर शुक्र सातवें घर में है, और वो आपसे प्यार भी बहुत करेगा। आपका जीवन साथी एक डील मेकर की तरह हो सकता है, यानी कि जैसे घरेलू मामलों का वकील होता है। इसके अलावा <clears throat> fashion के क्षेत्रों से फैशन डिज़ाइनर या इंटीरियर डेकोरेटर, इन क्षेत्रों से भी हो सकता है। शुक्र अगर सातवें घर में है तो आपके अंदर अपनी रिलेशनशिप व पार्टनरशिप को पार्टनरशिप को लेकर उसमें एक संतुलन बनाने का पैशन होगा। आपको संबंधों में संतुलन रखना, एग्रीमेंट्स, चीज़ों व रिश्तों को जोड़ना, ये सब करके आप आनंद महसूस करेंगे। सातवां भाव आपके करियर को भी दर्शाता है। ये दसवें से दसवां भाव होता है, तो शादी के बाद आपके करियर में ग्रोथ बढ़ सकती है। आपको जीवन साथी या व्यावसायिक साझेदार ऐसा मिल सकता है जो आपके स्टेटस को बढ़ा दे। शुक्र अगर मजबूत है तो जीवन में, करियर में और वैवाहिक जीवन में संतुलन रहेगा। शुक्र अगर नीच है सातवें भाव में, तब जीवन साथी ज़्यादा प्रैक्टिकल होगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड होगा, रोमांटिक कम होगा, लेकिन बिजनेस टैलेंट उसमें ज़्यादा रहेगा। तब जीवन साथी सुंदर तब भी होगा।
सातवें भाव में मेष राशि का, वृश्चिक राशि का, कन्या राशि का, मकर राशि का और कर्क राशियों में अगर शुक्र है तो आपके अंदर कामुकता ज़्यादा रहेगी। अगर ऐसे शुक्र पर मंगल का, राहु का या छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामियों का प्रभाव है तो आचरण में अनैतिकता भी आ सकती है। और सातवां स्थान मारक स्थान भी होता है। अगर शुक्र यहाँ पर पीड़ित होते हैं तो सेक्सुअल डिजीजेज, गुप्त रोग भी हो सकते हैं। शुक्र अगर सातवें भाव में उच्च का है मीन राशि में तो आपका कन्या लगन बनेगा और तब शुक्र दूसरे और नौवें भाव के स्वामी होते हैं तो अब ऐसा हो सकता है कि शादी के बाद आपका भाग्योदय हो, किसी महिला या व्यावसायिक साझेदार की मदद से आपकी वेल्थ बढ़ सकती है। जीवन साथी में आर्टिस्टिक जो टैलेंट होगा तब वो बढ़ जाएगा। मिथुन राशि और कन्या राशि में शुक्र जनरली साधारणतया अच्छा फल नहीं देते हैं सातवें भाव में। धनु लगन में सातवें भाव में मिथुन राशि पड़ती है, तब अगर शुक्र वहाँ पर होते हैं तो धनु लगन में शुक्र मारक होते हैं। कन्या राशि में शुक्र नीच के हो जाते हैं। बाकी सभी राशियों में साधारणतया शुक्र अच्छे फल देते हुए पाए जाते हैं। शुक्र अगर सातवें भाव में पीड़ित ना हो तो मिथुन और कन्या को छोड़कर वो सभी राशियों में अच्छा फल देते हुए पाए जाते हैं। शुक्र की सातवीं दृष्टि आपके लगन भाव पर पड़ती है तो आपका व्यक्तित्व भी आकर्षक होगा। लग्जरी, भोग विलास, इन सबको पाने की आपके अंदर इच्छाएं होंगी, ये पैशन होगा आपका। जीवन के सभी क्षेत्रों में संतुलन बनाना आप चाहेंगे। दोस्तों, सातवें भाव में शुक्र के होने पर ये जो फल मैंने आपको बताए हैं, इन फलों में सप्तम भाव और पहले भाव पर अन्य ग्रहों के प्रभाव से बदलाव संभव है। आज के लिए बस इतना ही। राम राम।